आपके लिए इस लूनर एकलिप्स पे चंद रहां पे क्या मैसेज है कि आप यहां पर काफी स्प्रीच्वल हो जाओगे आपका विश्वास काफी अपने ईश्वर पर बढ़ने वाला है इस समय पर काफी emotional भी हो सकते हो आप में से काफी लोग अपने अंदर के monster से fight करने वाले हो अब आप देख रहे हो यहां पर क्या message है कहीना कहीना पर spiritual हो रहे हो और अपने वो जो dark side है ना जो black side है आपका उससे fight करते वे दिखाई दे रहे हो चिक है उसको खतम करते दिखाई दे रहे हो चिक है मुझे ऐसा लग रहा है कि यहां पर एक win situation है एक success है एक celebration है चिक है और आपकी यहां पर rich life, rich personality को मुझे दिखाता हुआ यहां पर दिख रहा है यह castle है चिक है यह castle है तो कहीं न कहीं आप या तो अपने घर को में कुछ बदलाफ करने वाले हो चेंजस करने वाले हो यहां मुझे इसा दिखाई दे रहा है कि आप अपमे lifestyle में कोई बहुत बदलाब करने वाले हो एक rich life, rich personality, rich diet यहां पर आप में से काफी लोग follow करने वाले हो चिक है see the grapes यहां पर मुझे आपके जो hard work है जो भी काम आप करते हो जो भी आपने past में कर्म की है उसका आपको खटा मिठा result मुझे दिखाई दे रहा है यहां पर grapes मुझे यहां पर communications भी दिखा रहे है कुछ लोगों के लिए एक बहतर communications करते हुए मुझे आप दिखाई दे रहे हो बहतर communication एक अच्छी communication लोगों के साथ आपका communication का skill बहुत ही अच्छा रहने वाला है अब अपनी बात को दूसरे तक बहुत ही बहतर तरीके से पहुचाने वाले हो और यही चीज आपको और attractive बनाने वाली है यहां पर मुझे लगता है कि आपको अपनी energies को charge करने की भी जरुवत है और कुछ लोगों से आपको disconnection भी करने की जरुवत है तो वो अब आप जानते हैं मुझे कब अपनी energies को charge करना है बहुत ही काम यह नहीं सिर्फ काम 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 कर रहे हैं और अपना कोई new घर भी ले सकते हैं यहां पर कुछ लोगों से disconnect करने की जरुवत है जो आपको अच्छा फील नहीं कराते हैं जो आपको nightmares देते हैं जो आपको bad feel कराते हैं आपको treat नहीं करते हैं तो कई नहीं कर यह चीज़े आपको रह रहे के अकर याद आती तो आपको card cutting करनी की जरुवत है इन लोगों से इन लोगों को tata bye bye करनी की जरुवत है यह में भी आपके life में आप vampire की तरह है जो आपकी energy सक कर लेते हैं यह इस तरह की लोगों को अपने life में अगर आपके है तो cut करिए यह एक अच्छा time है आपके लिए यह करने का दूसरा मुझे से दिखाई तेरह में भी आपकी life stuck है किसी चीज़ पर आप अड़े हुए हो या किसी चीज़ को छोड़ने को तयार नहीं हूँ तो past अगर है तो please छोड़ दो कोई past person है तो छोड़ दो अबकिन हमें अब इक है तो आपके लिए इसा आपके लिए जतना कीक्ट होगे ऑरे अच्छा है अपने घर पे आप कुछ Dorothy आप्छे अपनी लाइफ में वो अपने घर को खुबसूरत बना सकते हैं और थ्वास फ्रेश शेयर भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रही है दूसरा सन और मून यहाँ पर आपके लाइफ पर बैलन्स लेकर आने वाला है कई न कई बैलन्स आपके दिखाई दे रहा है और किसी पॉसन का मेसेज भी आपको आ सकता है यह पॉसन आपको स्टॉक करता है उसका मेसेज आपको आ सकता है कुछ लोग के लिए यह पॉसन वो हो सकता है जो आप इंको जानते हो जब फिर आपको कोई detail information किसी चीज़ के बारे में लेने की ज़रत है मेभी आपको किस चीज़ पर doubt है लेकिन आप इसके पर research नहीं करें पर आपको ज़रूरत है मेभी आप worried रह सकते हो आपकी energy थोड़ सी worried रह सकती है परिशान रह सकते हो कि नहीं बात को लेगी कोई बात की tension बड़ आपकी wish fulfillment होते वे दिखाई दे रही है आप काफी emotional feel करने वाले हो ठीक है emotional like आप अगर बहुत ही खुश हो तो बहुत ही खुश रहोगे बहुत उदास हो तो बहुत उदास अपने worried देखा ना worried हो हो सकता किसी बात की tension ले रहे हो बहुत सारे मन में सवाल उठ सकते हैं बड़ उसका answer भी आपको मिलता दिखाई दे रहा please rest करे vacation ले और खुद को charge करे ठीक है तो कि आपकी आसपस कोई negative energy भी है और आप किसी चीज को लेके tension भी ले सकते हो तो यहां पर अपने अपने आपको charge रखना भी आपके लिए जरूरी हैगा ओके लेट सी पहले हम moon card से देखेंगे आपके लिए क्या message है आपर यह hard work is paying off तो आपने जो भी past में hard work किया है काम किया है वो आपको pay off करता हुआ दिखाई दे रहा है उसका फाइदा आपको मिलता दिख रहा है surrender to the divine जो भी आपका concern है ना जो चीज आपको परिशान कर रही है जो आपको worried कर रही है please surrender to the god कर दो उसको surrender to the god कर दो वो देख लेंगे वो समाल लेंगे ठीक है वो आपका जो महनत है आपका जो hard work है वो आपको pay off होता हुआ दिखाई दे रहा है तो इस समय पे तो बहुत ही जम के काम करो ठीक है पर आराम भी करना है what do you need to release, see आपको surrender करने को क्यों कहा जा रहा है तो कहीं न कहीं आपको कोई चीज़ release करने की जवत है और आपको ईश्वर कह रहा है मुझे दे दो अपनी सारी problem, मुझे दे दो जो भी कष्ट है, जो भी चीज़ परेशान कर रही है वो मुझे दे दो वो खुद मांग रहे, वो खुद चाहते हैं कि आप उनको अपनी सारी problems दे दो, ठीक है और आप tension free रहो, आप खुद को recharge करो, आपका charge रहना ज़रूरी है, यहाँ पर bottom of the deck देख लेते है look at the bigger picture, अभी आपको अपने life की bigger picture नहीं पता, आपको नहीं पता, आपके life में यह सब चीज़े क्यों हो रही है ठीक है, आपको tense देखके कहीं ना कहीं आपके जो God है वो tense हो रहे है, वो इचाहते हैं कि अपनी सारी problem आप उनहीं दे दो, तो surrender to the God करना आपके लिए ज़्यादा easy है बले आप उस चीज़ के लिए परिशान हो, अच्छा है कि surrender to the God करो, वो ज़्यादा अच्छा है आपके आपके लिए और क्या message है देखिए, आपको कोई चीज़ रिलीस करने की ज़रूद है, कुछ लोग के लिए मुझे ऐसा दिखाए दे रहे हैं, या तो आपकी कोई negative side है, आप anxiety, depression में हो, आपके thoughts ही आपको खाये जा रहे हैं, ऐसा लग रहे हैं, अगर ऐसा है तो please अपनी उन चीज़ों को surrender to the God कर दो आपको किसी चीज़ की जरूरत है कि उसकी information लेना, किसी चीज़ के बारे में आपको पूरी information नहीं, पर आपको काम तो करना ही है, काम तो करना ही पड़ेगा, लेकिन चिंता छोड़ दो, चिंता लो, stress मत लो, परिशान मत उसके लिए, कुछ चीज़े आप नहीं बदल सकते intuition, इसमें से मैं एकी card लेने वाली हूँ और आपके लिए आया है intuition का card, तो आपकी intuition बहुत ही जदा यहाँ पे अच्छी रहने वाली, strong रहने वाली, आपको guide करेगी आगे बढ़ने में, आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है, पैसले लेने में मदद करेगी, तो अपने उ विश्वास करिएगा, अपने उपर विश्वास करिएगा, अपने intuition की सुनीगा, अगर intuition करी ऐसा करना है, तो वैसा करने की कोशिश करिएगा, कभी-कभी हम इसकी आवास को ignore करते हैं, पर समय अगर आपने इसकी आवास को ignore किया, आप अपने लिए ही problem, tension create करोगे, क्योंकि वो आपको सबसे सही रास्ता बताती है ठीक है इस समय पे आप बहुत ही आपकी psychic abilities बहुत ही high रहेंगी तो इस समय पे आप जो सोच रहोंगे ना उस चीज पर विश्वास करना हाँ वो हो सकता है ऐसा हो सकता है ठीक है तो ये आपकी intuitions काफी strong रहने वाली है इस समय पर आई ये देख लेते हैं और कि मैसेज है एरीज के लिए के लिए के लिए कि कि ट्रिंप ओवर ट्रॉबल और अब्स्टेकल तो जो भी प्रॉब्लम आपके लाइफ में आ रही उस पर आप सकस्स पाऊगे fear, worry, tense situation हमने देखी लिया है हो सकता है वही चीज को कह रहे है वो surrender to the God करने के लिए ठीक है अब देखिए ये कार्ड किसके उपर आया है hard work के नीचे hard work के उपर आया है ठीक है ट्रॉबल और अब्स्टेकल ट्रिम सकस्स आपको मिलने वाली एंड ये आया है surrender to the divine के उपर fear, worry, tense situation तो वो जो tension है न वो जो tense situation वो सब आप surrender to the God करो unsuccessful outcome तो वो problem हो सकता है कभी आप जो आपका जो planning है वो successful ना रहे ठीक है chances है good luck luck आपका बहुत अच्छा रहने वाला है okay इस समय पर आप काम करो और lucky हो वो आपका सारा काम बनेगा यहां success भी है time to get off a situation अगर आप किसी situation में फसे हो तो आप समय आ चुका है कि situation से बहार आ जाओ ठीक है not unsuccessful plan देखिए हमाई सारे plans successful नहीं होते हैं हम जैसा चाहते हैं वैसा हर बार ही नहीं होता ठीक है तो कभी-कभी unsuccessful plans भी हमें देखने पड़ते हैं increase your efforts if you want to achieve your goal तो थोड़ा सब महनत करना पड़ेगा ठीक है महनत extra efforts लगाने पड़ेंगे वो सामने वाला भी वही कर रहा जब तक extra efforts नहीं डालोगे तो यहां पर money and property through and inheritance winning and winfall तब ही आपके लिए castle आया था good advice a wise person तो हो सकता है आपको कोई good advice मिल सकती है wise person से किसी wise person से आपको अच्छे advice मिलते वे दिखाई दे रही है and यहां पर in need of help assistance and guidance कोई आपकी तरफ हाथ बढ़ा सकता है आप किसी की तरफ हाथ बढ़ा सकते हैं मदद के लिए तो अच्छे advice आपको किसी person समिन सकती है हो सकता है आपके आसपस है इस तरह कि अच्छे लोग भी है तो जो आपको अच्छे advice देगी जो आपको आप भला च आपको अच्छे लगी तो लाइक कीजेगा सब्सक्राइम आच आप तक नहीं किया है तो comment box में ज़रू बताएगा thank you for watching